नमस्कार। विश्व के सबसे प्राचीनतम ग्रंथ वेद में जब ज्योतिष की व्याख्या देने का समय आया, तब वहाँ पर ये कहा गया है वेदांग ज्योतिष में कि टाइम या समय अभी कैसा चल रहा है, समय की ऊर्जा अभी कैसी चल रही है और आगे जाके भी समय कैसा रहेगा, अगर वो हमें समझना हो तो वो समझाने का काम जो शास्त्र करता है उसका नाम है ज्योतिष शास्त्र। आप वेदांग ज्योतिष या आर्च ज्योतिष का सूत्र देखें, काल विधान शास्त्रम ज्योतिषम। अब ये जो काल या टाइम है वह समझाने के लिए शास्त्र में काल पुरुष की कल्पना की गई है। अब जो हमारे नक्षत्र और राशि जो है वह काल पुरुष के फिजिकल बॉडी को रिप्रेजेंट करते हैं, जबकि जो हमारे प्लैनेट्स है, जो हमारे ग्रह है, वह काल पुरुष के सूक्ष्म शरीर को रिप्रेजेंट करता है। ऐसी ही जो ये ऐसा जो ये काल है, उस काल की एक सेना है और उस काल रूपी सेना को जो रिप्रेजेंट करते हैं वह है Rahu और केतु। ऐसा स्पष्ट विधान बृहत पाराशर होरा शास्त्र में दिया गया है। आप सूत्र देखें, सेना स्वर भानु पृच्छकौ, अर्थात काल रूपी सेना का प्रतिनिधित्व रिप्रेजेंटेशन Rahu केतु या स्वर भानु करता है। अब ये जो स्वर भानु है जिनका उल्लेख यहाँ पर सूत्र में किया गया है, वह Rahu केतु कैसे बना, अगर वो हम ये समझ ले तो हम Rahu केतु के स्वभाव को जान पाएंगे। और वो समझने के लिए हमें श्रीमद् भागवत पुराण की कथा को समझना पड़ेगा। जैसा कि हम सबको पता है, भागवत पुराण में ये कथा आती है कि जैसा कि हम सबको पता है कि अमृत प्राप्ति के लिए देव और दानवों के बीच समुद्र मंथन का पूरे का पूरा आयोजन होता है। और समुद्र मंथन के बाद जब अमृत की प्राप्ति होती है तब सर्वप्रथम अमृत कौन पिएगा, उसके लिए देव और दानवों के बीच युद्ध जैसी परिस्थितियों का निर्माण होता है। एक दफे सब देव आ जाते हैं, एक जगह पर सब दानव आ जाते हैं, वो दोनों आमने सामने आ जाते हैं और लग ही रहा था कि अभी युद्ध वापस शुरू होगा, तभी सबको मोहित करने वाली एक स्त्री जिसका नाम था मोहिनी, वो वहाँ पर आती है। शास्त्र आगे जाके कहता है कि स्वयं विष्णु भगवान ने ही यह मोहिनी का स्वरूप लिया था। सो मोहिनी दानवों को ये समझाती है कि ये कलश है, अमृत कलश में था और जैसा कि हम सबको पता है कि कलश में जो ऊपर ऊपर का भाग होता है वो तो पानी होता है और जो घट्ट स्वरूप होता है वह नीचे होता है। तो मैं ऐसा करना चाहती हूँ, ऐसा मोहिनी कहती है कि ऊपर ऊपर का जो पानी जैसा भाग है वो सर्वप्रथम मैं देवों को दे दूँ, उसके बाद जो अच्छा वाला अमृत है, जो घट्ट अमृत है, वो मैं आपको दूंगी। और दानव मान जाते हैं और सर्वप्रथम देवों को अमृत पान किया जाता है। तो देवों, जहाँ देव लोग जो बैठे हुए थे सब, उसमें सूर्य और चंद्र के बीच एक मायावी दानव जिसका नाम था स्वरभानु, वो बैठ जाता है। और जैसे सूर्य को अमृत मिला, जैसे चंद्र को अमृत मिला, वैसे ही स्वरभानु को भी अमृत मिलता है। लेकिन जैसे ही अमृत पान वो करता है, तुरंत क्षण में ही सूर्य और चंद्र को पता चल जाता है कि हम दोनों के बीच में ये कौन है। और वो मोहिनी अवतार में रहे विष्णु को दर्शाते हैं कि यहाँ पर एक राक्षस बैठा हुआ है या दानव बैठा हुआ है। आप महा आप श्रीमद् भागवत का यह श्लोक देखें। देवलिंग प्रतिच्छन्न स्वर भानुर देव संसदि प्रविष्ट सोम पिबत चंद्र अर्काभ्याम च सूचितः। सो अब विष्णु भगवान सुदर्शन चक्र से स्वर भानु को काट देते हैं और उसके दो भाग आ जाते हैं। क्योंकि उसने अमृत का पान किया था, स्वर भानु का मृत्यु नहीं होता क्योंकि वो अमर हो चुका था। तो अब उसके दो भाग हो जाते हैं, एक सिर वाला भाग और दूसरा धड़ वाला भाग। क्योंकि उसने अमृत पी लिया था, क्योंकि वो देवताओं के साथ था, इसीलिए आगे जाकर ब्रह्मा जी उनको ग्रह बनाते हैं। जो सिर वाला भाग था वह Rahu बन गया और जो धड़ वाला भाग था वह केतु बन गया। अब ये जो Rahu केतु है वह कुंडली में या अवकाश में ऑल द टाइम एक दूसरे के सामने ऑपोजिशन में या फिर 180 डिग्री पर ही होते हैं। सो जहाँ पर Rahu होगा उसके सामने ही केतु होगा, अन्य किसी स्थान पर वो नहीं हो सकता। और इसीलिए ज्योतिष शास्त्र के जो जानकार हैं वह लोग ये कहते हैं कि Rahu और केतु की एक्सिस होती है। अप्रैल 12 2022 को, दैट मीन्स अप्रैल 12 2022 को Rahu केतु अपनी एक्सिस या राशि बदलने वाले हैं। जैसा कि हम सबको पता है कि Rahu और केतु सदैव वक्री या रेट्रोग्रेड चलते हैं। सो अभी वो वृषभ और वृश्चिक की एक्सिस के ऊपर है। सो 12 अप्रैल को Rahu मेष राशि में जाएगा और केतु उसके सामने दैट मीन्स तुला राशि में जाएगा। सो ये जो एक्सिस बनेगी वह एक्सिस राहु केतु की कही जाएगी मेष और तुला की एक्सिस, और ये एक्सिस रहने वाली है अक्टूबर thirty three zero two thousand and twenty three तक, क्योंकि राहु और केतु प्रत्येक राशि में 18 मास या साढ़े अठारह मास रहते हैं। सो आने वाले समय में देश दैट मीन्स इंडिया और पूरी दुनिया के ऊपर ये राहु केतु राशि परिवर्तन का या ट्रांजिट का क्या परिणाम होगा वह हम इस पार्ट में देखेंगे। सर्वप्रथम हम बात करते हैं पूरी दुनिया की। जैसा कि मैंने पहले बताया कि राहु और केतु एक राशि में तकरीबन तकरीबन 18 और 18 एंड हाफ मंथ्स रहते हैं। सो उसको पूरा सर्कल घूमने के लिए दैट मीन्स जहाँ पर अभी राहु और केतु आएंगे वहीं पर उनको वापस आने के लिए जो साल लगते हैं वो लगते हैं 18 साल या साढ़े अठारह साल। दैट मीन्स राहु केतु की पूरी साइकिल 18 और 18 एंड हाफ ईयर्स की होती है। सो जहाँ पर राहु और केतु अभी आ रहे हैं दैट मीन्स मेष और तुला में, वहीं पर वो आज से 18 साल पहले भी थे। और जब जब राहु और केतु मेष और तुला की एक्सिस पर आते हैं तब तब पूरी दुनिया में बड़े-बड़े टेक्नोलॉजिकल चेंजेस आते हैं और इकोनॉमिकल चेंजेस भी आते हैं। फॉर एग्जांपल, आज से 18 साल पहले सितंबर फिफ्थ 2003 से लेकर मार्च 24 2005 तक राहु केतु मेष तुला के एक्सिस पर थे। उस समय के दौरान क्या-क्या घटना हुई वह समझने से हम ये समझ पाएंगे कि आगे जाके क्या होने वाला है। फॉर एग्जाम्पल, सोशल मीडिया या एक तरह से मान लो पूरी वर्ल्ड के ऊपर राज करने वाली फेसबुक की स्थापना मार्क ज़करबर्ग ने फरवरी 4 2004 को की थी। आप उसकी कुंडली देखें तो वहाँ पर राहु और केतु मेष तुला के एक्सिस पर ही है। यूट्यूब जो कि अभी पूरे के पूरे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर राज कर रहा है और, और बहुत सारी बड़ी-बड़ी चैनल्स जो है उनको प्रतियोगिता दे रहा है, वह यूट्यूब की स्थापना भी फरवरी 14 2005 को हुई थी। आप वो कुंडली देखें तो उस कुंडली में भी राहु और केतु मेष और तुला के एक्सिस के ऊपर ही है। आगे जाके अब इससे भी 18 साल हम पीछे जाए तो माइक्रोसॉफ्ट ने अपना विंडो 1.0 नवंबर 20 1985 को लॉन्च किया था। उस कुंडली में भी अगर आप देखोगे तो राहु और केतु मेष और तुला के एक्सिस के ऊपर ही है। सो इस बार भी राहु केतु जब इस एक्सिस के ऊपर आएंगे तब बड़े-बड़े टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन हो गए, जिसको हम कहते हैं new age technologies like internet on things IoT, या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई, या फिर मशीन लर्निंग या ब्लॉकचेन। इनमें बड़े-बड़े चेंजेस आने वाले हैं। सोशल मीडिया, वीडियो स्ट्रीमिंग या फिर OTT platforms either main platform की तरह रिएक्ट करेंगे या फिर उनमें बहुत बड़ा उछाल आने वाला है। इसी समय के दौरान हम देखेंगे कि either existing companies like Facebook, Google, Microsoft कोई नई टेक्नोलॉजी लेकर आएंगे या फिर कोई नई कंपनी होगी जो इंट्रोड्यूस होगी और उनकी टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा पावरफुल होगी कि वह आगे जाके मार्केट को लीड करेगी। अगर वर्ल्ड वाइड हम इकोनॉमी की बात करें तो जब जब काल पुरुष की सप्तम राशि दैट मीन्स तुला राशि पर केतु आता है तब तब वर्ल्ड वाइड इकोनॉमिकल लॉस होता है। और वो होने का जो कारण होता है वह कारण होता है युद्ध जैसी परिस्थितियों का डर, that means fear of war, और उससे वित्त नाश अर्थात लॉस ऑफ वेल्थ होता है। ऐसा स्पष्ट सूत्र जातका भरण में दिया गया है। आप जातका भरण का सूत्र देखें, शिखी सप्तमे मार्गतः चित्तवृत्तिम सदा वित्तनाशो अथवा राति भूति ही। अगर आपको यह प्रश्न जगे कि ऐसा हम कैसे कह सकते हैं, अगर हम डेटा को चेक करें तो वर्ल्ड वाइड जिसको द ग्रेट डिप्रेशन कहा जाता है, स्टॉक मार्केट में सबसे बड़ा करेक्शन जहां पर आया, जिसको डिप्रेशन का एरा कहा गया, अगर उसका स्टार्टिंग पॉइंट हम देखें जिसको द ग्रेट डिप्रेशन कहा जाता है, वह डेट है अक्टूबर 29, 1929। अगर हम उस दिन की कुंडली देखें तो उस दिन की कुंडली में भी राहु केतु मेष और तुला के एक्सिस पर ही है। सो इस समय के दौरान भी जब राहु और केतु मेष और तुला में आएंगे, बहुत बड़ा इकोनॉमिकल डाउनवर्ड ट्रेंड दिख रहा है। बहुत सारी इकोनॉमिकल चेंजेस चैलेंजेस आएगी, इन्फ्लेशन या महंगाई बहुत बढ़ेगी। इतना ही नहीं, स्टॉक मार्केट में भी डाउनवर्ड ट्रेंड दिख रहा है। अब इस परिस्थितियों को दर्शाते हुए संहिता विचार एवं पराशर संहिता में राहु केतु जब मेष और तुला के एक्सिस पर आते हैं तब क्या होता है, यह दर्शाते हुए एक श्लोक दिया गया है। आप श्लोक देखें।
राहुश्च क्रूर समेषु यदा मेषे भविष्यति दुर्भिक्ष जायते तत्र नात्र कार्या विचारणा। अर्थात श्लोक को अगर डिकोड करके समझे तो ये समझ में आता है कि ये राहु केतु के ट्रांजिट के दौरान खाने पीने की चीज़ों में शॉर्टेज आएगी, that mean shortage of food होगा, एफएमसीजी प्रोडक्ट्स में शॉर्टेज आएगी। Fear of war that means युद्ध का डर रहेगा, एवं फायर हैजर्ड्स दैट्स मीन्स अग्नि का भय रहेगा, एवं आग के कारण बहुत बड़ा भारी नुकसान हो सकता है, ये भी देखा गया है। ओवरऑल लोगों में एक तरह का एग्रेशन या उग्रता बनी रहेगी। अब वर्ल्ड के बारे में बात करने के बाद अब हम हमारे भारत देश की बात करते हैं। तो जब राहु और केतु की ट्रांजिट हो रही है उस समय दैट मीन्स अप्रैल 12 2022 को हम भारत के समय को पकड़ के अगर कुंडली बनाए तो मिथुन लग्न आ रहा है। आप कुंडली देखें तो स्पष्ट उसमें देखेगा कि इसमें मिथुन लग्न आ रहा है एवं राहु बुध के साथ इलेवेंथ हाउस में है और केतु फिफ्थ हाउस में है। जिस तरह के ग्रह योग बन रहे हैं वह दर्शाते हुए किस तरह की दिक्कतें आ सकती है। ओवरऑल याद रहे, यह परिस्थिति इलेवेंथ हाउस में राहु का होना एक तरह की शुभ परिस्थिति है। सो ओवरऑल तो रिजल्ट अच्छा ही मिलने वाला है, लेकिन अगर कहाँ कहाँ पर चैलेंजेस आ सकती है उसके बारे में अगर हमें देखना हो तो उसके लिए गौतम संहिता में यह श्लोक दिया गया है। मिथुने बहुलम युद्धम पूर्वस्याम धान्य नष्टता उदग दक्षिणयोर मेधा बहवो धान्य संग्रह पश्चिमायाम स्वल्प मेधाः छत्रभंगश्च विग्रहः मध्यपदे प्रदेशे अर्धम निष्पत्ति ही चतुष्पद सरोगता। श्लोक को अगर हम डिकोड करके समझे तो ये समझ में आता है कि राहु केतु की ट्रांजिट के कारण भारत देश के ईस्टर्न साइड में एग्रीकल्चरल लॉस होगा, दैट मीन्स खेती में नुकसान होगा। नॉर्थ और साउथ के जो प्रदेश है उसमें ज़्यादा बारिश होने के कारण या फिर जलीय समस्याओं के कारण एक तरह की भीति बनी रहेगी। जबकि पश्चिम दैट मीन्स वेस्टर्न साइड में हम अगर हम देखेंगे तो वहाँ पर अल्प वर्षा होगी और उसके कारण पानी की तंगी होगी। इतना ही नहीं, जब श्लोक को डिटेल में देखते हैं तब ये समझ में आता है कि वेस्टर्न साइड में छत्र भंग योग दैट मीन्स राजकीय सत्ता परिवर्तन होने के प्रबल चांसेस है। इतना ही नहीं, ज़्यादा डिटेल में जाते हैं श्लोक में तो ये भी समझ में आता है कि किसी राष्ट्रीय नेता की या फिर किसी राष्ट्रीय संत की हत्या होने के भी चांसेस है। भारत के सर्वप्रथम या फिर जिनको सर्वाधिक मान्यता दी जाती है, वैसे हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जब हत्या की गई जनवरी थर्टी 1948, अगर हम उस समय की कुंडली को देखें तो वहाँ पर स्पष्ट दिखता है कि वहाँ पर भी Rahu और केतु मेष और तुला की एक्सिस के ऊपर ही है। तो इसका अर्थ ये हुआ कि इस दफ़े जिस तरह के ग्रहों का निर्माण हो रहा है एवं Rahu केतु की जिस तरह की परिस्थिति है, इस समय के दौरान भी किसी राष्ट्रीय नेता या किसी संत की हत्या हो सकती है जिनके roots western side of the India हो। इतना ही नहीं, जब डिटेल में देखते हैं तो ये समझ में आता है कि वेस्टर्न साइड ऑफ इंडिया में पॉलिटिकल क्राइसिस या फिर सत्ता परिवर्तन होने के प्रबल चांसेस है। और ये समझने के लिए हमें ये देखना पड़ेगा कि जब लास्ट टाइम Rahu और केतु इस एक्सिस के ऊपर आए थे तब क्या हुआ था इंडिया में, और वो समझने के लिए लास्ट टाइम सितंबर 5 2003 से लेकर मार्च 24 2000, 2005 तक Rahu केतु मेष और तुला के एक्सिस के ऊपर थे, तब राजकीय सत्ता परिवर्तन हुआ था। श्री मनमोहन सिंह जी तब पहली दफे as a prime minister India के प्राइम मिनिस्टर तब बने थे। अगर हम उस समय की कुंडली को देखें तो मई 22 2004 की कुंडली में भी Rahu और केतु मेष और तुला के एक्सिस पर ही है। सो इस दफे भी जो एग्जिस्टिंग रूलिंग पार्टीज है उनको दिक्कतें आ सकती है। बहुत सारे न्यू अलायंसेस हो गए और गवर्नमेंट में बहुत सारे परिवर्तन होंगे। जिन जिन राज्यों में अभी इलेक्शन चल रहा है इस समय के दौरान, वहाँ पर जो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट है उनमें परिवर्तन होगा, ये स्पष्ट दिख रहा है। इस समय के दौरान जहाँ जहाँ पर चुनाव होंगे उन सभी जगहों पर सत्ता परिवर्तन होता स्पष्ट दिख रहा है। नए नए राजकीय गठबंधन बनेंगे और सत्ता परिवर्तन होगा इस समय के दौरान, यह स्पष्ट दिख रहा है। कुल मिला के Rahu केतु का ये ट्रांजिट पूरी दुनिया के लिए एवं भारतवर्ष के लिए नए नए technological transformation, social media reformation या रिवॉल्यूशन और बहुत सारी इकोनॉमिकल चैलेंजेस लेकर आने वाला है। सो आने वाले समय में अगर आपको कोई डिसीज़न लेना है तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना और उसके आधार पर ही अपने जीवन के महत्वपूर्ण निर्णय आप लेना, ताकि आपको महत्तम फायदा हो सके। शुभम भवतु। प्रणाम।